प्रदेश के पांच एकर तक भूमी पर खीती करने वाले किसान परिवारों को 15,000 रुपे से कम की मासिक परिवारिक आयूँ वाले सभी परिवारों के लिए मनुहारी सौगा देते हुए मुख्यमंत्री परिवार सम्मान निधी के नाम से एक नहीं योजना शुरू करने की घ प्रतेक लाभार्ती परिवार प्रतिवर्श शेहजार रुपे की सहायता का पात्र होगा और प्रतेक लाभार्ती परिवार लाभार्त हेतु परिवार के किसी भी एक सद्धस्य को मनोनित करना होगा अभी तक हमको ध्यान में है कि व्यक्ति की पैचान उसके आधार कार्ड नमर से होती थी तो बहुत सी उसकी जो कठनाईया है वो दूर हो गई थी हर व्यक्ति का अपना एक पैचान जो है आधार के उपर निर्वर थी अभी हमने विचार किया कि बहुत ऐसी योजना होती है जो जिसका अधार परिवार होता है और वैसी भी समाज में परिवार की इकाई है तो परिवार को अलग परिवार को अलग आईडी दे जाए इस नाते से हमने इस योजना को शुरू किया है और अपरेल तक ही सारी आइडी सब को इसके पचान पत्र दे दिये जाएंगे और इस परिवार की पचान के नाते ही हमने जो गोशनाय की हैं उसमें जो ऐसे परिवार है जिनकी जमीन पांच एकड़ से कम है यह नि किसान है बांते हुए हमने कोशनाय की हैं जिसके अंदर जो लोग चालिस साल से उपर के साथ साल तक के हैं ऐसे परिवारों को दो योजनाय दी है यह तो छे जार रुपया वार्षिक कैश ले सकते हैं तीन किस्तों में अथवा उनके लिए एक परिवार सम्रिद्धी योजना निधी एक हमने बनाई है जिसके अंदर हर पांच साल के बाद उनको 36 रुपया नगत यह उस योजना में मिलेगा इसी परकार 18 से जो 40 साल के लोग हैं उनके लिए किसानों के लिए एक किसान पेंश साथ वर्ष होने के बाद यह उनको मिलेगी तीनों योजनाओं में से किसी को भी वो चुन सकते हैं और चुन करके इसका लाव ले सकते हैं इसी परकास 40 से 60 वर्ष तक दूसरी शेणी के लाभारतियों के लिए दो विकल्प होंगे विकल्प एक के तहत लाभारती परिवार प्रती वर्ष 6,000 रुपए की राशी नगत प्राप्त कर सकता है जो 2-2,000 रुपए की 3 समान किष्टों में परिवार के मुखिया के खाते में जमा करवाई जाएंगी दूसरे विकल्प के तहत मनोनित लाभारती को प्रतेक 5 वर्ष के बाद 36,000 रुपए मिलेंगे चंडीगर से आजप्रकाश टीवी